प्रेगनेंसी का कोई symptoms नहीं है, फिर भी मैं pregnant हूँ, ये कैसे पॉसिबल हो सकता है? इसके कौन-कौन से लक्षण और कौन-कौन से symptoms होते हैं? देखिए मित्रों, बिना लक्षण के कैसे पता करें कि आप गर्भवती हैं, तो ये बिल्कुल सच है, क्योंकि कई बार क्या होता है कि हम गर्भवती हो जाते हैं लेकिन हमें कुछ भी पता नहीं चलता है। ये कई लोगों के साथ हो चुका है और ये मैंने देखा है और इनके symptoms भी मैं आपको आगे बताऊंगी कि कौन-कौन से symptoms आपको आते हैं। उनका period मिस हो जाता है लेकिन कोई भी symptoms नज़र उनको बिल्कुल भी नहीं आता है। तो पता है वो घबराने लगती हैं कि period तो मिस हो गया, मेरी बॉडी में कोई symptoms नज़र नहीं आ रहा है, क्या मैं pregnant हूँ कि नहीं हूँ, मैं क्या करूँ। कभी-कभी आता है ना, डॉक्टर के पास भी जाती हैं, सोनोग्राफी भी करवाती हैं, लेकिन जो कम दिन का होता है वो नहीं निकलता है, सोनोग्राफी में भी नहीं निकलता है, क्योंकि सोनोग्राफी में भी जब एक, एक चार हफ्ते, चार हफ्ते एक मंथ हो जाएगा तो ही निकलेगा, और किट में भी नहीं पॉजिटिव आता है। तो वो मतलब वो परेशान होने लगती हैं, दुखी हो हो जाती हैं, होपलेस हो जाती हैं कि अब मैं, या फिर बार बार रिलेशन मेंटेन करने लगती है, जिससे कि वो गर्भवती तो हैं, कभी-कभी क्या होता है कि रिलेशन बार बार मेंटेन करने से उनके पेट पे दबाव पड़ जाता है, जोर पड़ जाता है, जिससे इनकी गर्भधारण खराब हो जाती है। तो आप ये गलती ना करें। वीडियो में आगे बढ़ने से पहले मैं आपसे रिक्वेस्ट करती हूँ कि मेरे चैनल, अगर मेरी वीडियो अच्छी लगी होगी, यहाँ तक आपने देखा है तो आगे भी देखिए, स्किप करके ना देखिए, और मैंने मेरे चैनल को लाइक शेयर सब्सक्राइब कमेंट ज़रूर करिएगा। मैं रिक्वेस्ट करती हूँ प्लीज़। आपका हमारे यूट्यूब चैनल में बहुत बहुत स्वागत है। चलिए वीडियो में जो साइन है मैं उसको आप बत, उसको मैं आपको बताती हूँ। देखिए मित्रों, क्या होता है कि कई बार प्रेगनेंसी तो कंसीव हो जाती है और हमारी बॉडी साइलेंटली सब काम करती है, हमारे गर्भ के अंदर भ्रूण को तैयार करती है बिना कोई symptoms आपको दिए हुए। ना आपको नोजिया आएगा, ना आपको उल्टी आएगा, ना आपको मॉर्निंग सिकनेस आएगी, ना ही आपको कोई भी प्रेगनेंसी वाला जो symptoms होता है वो आएगा। लेकिन कुछ symptoms ऐसे होते हैं जिस पे आप गौर करेंगी। आपको, आप जब pregnant हो गई हैं, एक हफ्ते की pregnant रहेंगी, चार दिन की, दो दिन की pregnant रहेंगी, तो ये सारे symptoms आपके बॉडी में नज़र आएंगे ही आएंगे। क्योंकि पता है आपको, कुछ महिलाएं की बॉडी अलग होती है, प्रेगनेंसी भी अलग होती है। और कभी-कभी क्या होता है कि हमारी बॉडी में हार्मोनल, मतलब बहुत हार्मोन धीरे बनता है, और जो बॉडी है हमारी वो भ्रूण की जो भ्रूण का जो काम है, मतलब भ्रूण का जो ले जाना है, गर्भाशय के अंदर चिपकाना है उसको, उसके बाद भ्रूण का जो बॉडी तैयार करना है, हर काम साइलेंटली करती रहती है। ये सारे चीज़ हमको हमको पता नहीं चलता है, या फिर आपको पता नहीं चलता है कि आपने प्रेगनेंसी कंसीव कर लिया। सबसे पहले तो आपको अचानक प्यास बहुत ज़्यादा लगने लगेगी, आपको ऐसा लगेगा कि मुझे बहुत ज़्यादा प्यास लगी है, ठीक है ना। तो जब आपको प्यास लगती है तो ये क्यों होता है आपको पता है? अचानक ही आपकी प्यास की फ्रिक्वेंसी, पानी पीने की फ्रिक्वेंसी बढ़ जाएगी, जिज्ञासा बढ़ जाएगी। तो ये इसीलिए होता है कि आपके बॉडी के अंदर मेटाबॉलिज्म बढ़ जाता है। बढ़ जाता है, क्यों बढ़ जाता है? एक से तीन महीने तक आपके शिशु की, आपके भ्रूण की संरचना आपका जो बॉडी है वो कर रही होती है आपके बॉडी के, आपके गर्भ के अंदर, ये आपको पता नहीं होता है। एक से तीन, एक से लेके तीन महीने तक ही आपकी जो शिशु है उसको भ्रूण, पहले भ्रूण रहता है, उसके बाद धीरे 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 उसको बच्चे के रूप में तैयार करता है आपका बॉडी। और छः से चार से और नाइन मंथ तो केवल शिशु का आपका विकास होता है, पूरी बॉडी तो उसकी तीन मंथ में ही तैयार हो जाती है। और तीन मंथ के बाद केवल विकास होता है, इस मंथ इतना विकास हुआ, इस मंथ इतना विकास हुआ, मतलब उसका केवल विकास होता है नाइन मंथ में। जब आपकी बॉडी का मेटाबॉलिज्म बढ़ जाएगा तो आपको प्यास लगने लगेगा, और जब प्यास लगेगा, पानी पिएंगी तो लाजिम है कि आपको यूरिन की फ्रीक्वेंसी भी बढ़ जाएगी। तो आपके दिमाग में यही चलता होगा कि मैं पानी ज़्यादा पी रही हूँ इसीलिए मुझे यूरिन ज़्यादा आ रहा है। तो आपको बार बार यूरिन करने जाना पड़ेगा, लेकिन आपको पानी पीने की वजह से यूरिन नहीं आ रही है, आपको यूरिन आ रही है आप कंसीव कर ली हैं इस वजह से। इसके बाद आप काफ़ी थकी थकी लगने लगती हैं, आपकी बॉडी आपको बार बार यही रिक्वायर करेगी कि आप थोड़ी देर के लिए रेस्ट कर लें, यानी कि आपकी, आपको रेस्ट करने का जो है, रेस्ट करने की फ्रीक्वेंसी बढ़ जाएगी और आपको आपके नींद में भी बढ़ोतरी हो जाएगी, यानी कि आपका जो नींद है वो भी पहले से काफ़ी आपको लंबा आने लगेगा। तो ये जो मैंने symptoms बताया है ये सारे symptoms pregnancy conceive करने के ही हैं। आपको ऐसा लगता है, आप दूसरे से जोड़ने लगती हैं कि मैं थोड़ा सा काम ज़्यादा कर ली हूँ तो थक गई हूँ तो मुझे नींद आ रही है। ये सा, ये कोई बात नहीं होती है। आपकी जब पीरियड मिस हुई है तो ये सारे symptoms अगर आपको नज़र आ रहे हैं तो आप ये समझ लीजिए कि अब आप कंसीव कर चुकी हैं। तो ये सारे symptoms को आप अनदेखा ना करें। अगर आपको नींद ज़्यादा आ रही है, अगर आपको रेस्ट करने का मन कर रहा है, अगर आपको प्यास लग रही है, अगर आपको यूरिन की फ्रिक्वेंसी बढ़ गई है, तो ये सारे symptoms प्रेगनेंसी के होते हैं। क्योंकि हमारी बॉडी साइलेंटली हमारे भ्रूण का विकास कर रही होती है और कोई बिना प्रूफ दिए हम लोगों को हमारा भ्रूण तैयार होता रहता है। प्रेगनेंसी का कोई बिना symptoms नज़र आए ही भ्रूण को तैयार करती है हमारी बॉडी। तो ये सारे symptoms conceive करने का ही है। मिलते हैं अगले वीडियो में। Bye bye.